हेलो बच्चों, system of particles and rotational motion. तो आज हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं और मैं बताना चाहूँगा कि ग्यारहवीं की फिजिक्स का ये सबसे इंटरेस्टिंग चैप्टर है। फिजिक्स की गहराइयों तक आपको जाने का मौका मिलेगा। मैकेनिक्स का सबसे डिटेल नॉलेज इसी चैप्टर के थ्रू आपको मिलता है। आपने अभी तक मोशन, वर्क एनर्जी, पावर के जो भी कंसेप्ट सीखे हैं, उनके अलावा आप कुछ नए कंसेप्ट इस चैप्टर में सीखेंगे। साथ ही साथ आप पिछले सीखे हुए कंसेप्ट्स को इस चैप्टर में अप्लाई करना भी जान पाएँगे। इस चैप्टर के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आपकी स्क्रीन पर हैं। चित्र में आप देख सकते हैं बच्चों, एक बड़ा सा पत्थर एक छोटी चट्टान के ऊपर कैसे टिका हुआ है और दोनों के बीच ही कोई बहुत ज़्यादा कांटेक्ट नहीं है, यानी कि दोनों के बीच का कांटेक्ट एरिया बहुत ही कम है। तो फिर ये कैसे पॉसिबल है, ये हम जान पाएँगे इस चैप्टर के अंत में। आगे बढ़ते हैं। Centre of mass. Centre of mass क्या होता है और हम इसे कैसे डिफाइन करते हैं, इसकी क्या परिभाषा है और इसका क्या महत्व है किसी भी ऑब्जेक्ट या सिस्टम के मोशन में, ये हम आगे जानेंगे। इससे पहले कि हम कुछ नए कंसेप्ट्स पढ़ें, आइए देखते हैं कि आपको कुछ पुराने कंसेप्ट्स याद हैं या नहीं। बच्चों, वेक्टर प्रोडक्ट चाहे वो स्केलर हो या वेक्टर हो, उसका नॉलेज इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम उसी के माध्यम से कई सारे कंसेप्ट्स सीख पाएँगे। जहाँ पे आप टॉर्क या फिर एंगुलर मोमेंटम जैसे कंसेप्ट सीखेंगे तो उन्हें अप्लाई करने के लिए आपको ये नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर वो वेक्टर होता है जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है और वो किसी पर्टिकुलर किसी स्पेसिफिक दिशा की ओर अंकित करता है। डॉट प्रोडक्ट बच्चों, किन्हीं भी दो वेक्टर क्वांटिटीज का ऐसा प्रोडक्ट होता है जो हमें एक स्केलर आउटपुट देता है। A dot B is equal to A B cos theta. कुछ वेक्टर क्वांटिटीज आपकी स्क्रीन पर, जैसे कि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, हमें मालूम है। मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, हमें मालूम है। सर्कुलर मोशन में कुछ फॉर्मूला आप यूज़ करते हैं, जैसे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का, लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी के बीच में जो रिलेशनशिप है, v is equal to omega r, a is equal to alpha r, जहाँ पे आर आपके पाथ का रेडियस है जिस पाथ में आपका ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, अल्फा उस पाथ उस ऑब्जेक्ट का एंगुलर एक्सेलरेशन है। तो ये सब रिलेशनशिप हैं जो कि सर्कुलर मोशन को लीनियर मोशन से जोड़ते हैं।
Work done by constant force W is equal to F dot S. अब यहाँ पे बच्चों डॉट प्रोडक्ट आ गया, देखिए जो आपने सीखा था, F यानी कि फोर्स, S यानी कि डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट हमको वर्क डन की वैल्यू देता है। अगर आपका फोर्स वेरिएबल हो तो हम इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, आपकी स्क्रीन पर है। From limit initial displacement x to final displacement x, it is equal to integral of F dot d x, जहाँ पे डी एक्स जो है स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स है जो ऑब्जेक्ट वेरिएबल फोर्स के इन्फ्लुएंस में लेगा। अब ये आपका वर्क एनर्जी थ्योरम है कि जो भी आपका काइनेटिक एनर्जी में चेंज आएगा वो टोटल फोर्सेस द्वारा जो नेट वर्क डन किया जाएगा सिस्टम पे उसके बराबर होगा। चलिए अब जो सीखा है चेक करते हैं कि आपने कितना सीखा है, रिकॉल करने की कोशिश करते हैं। आपकी स्क्रीन पर vector A is equal to three I cap plus five J cap minus seven K cap, vector B, आपको ए और बी का डॉट प्रोडक्ट निकालना है। जी हाँ बच्चों, हमने सीख रखा है कि ये जो डॉट प्रोडक्ट होता है किन्हीं भी दो वेक्टर क्वांटिटीज़ का, ये आपके इंडिविजुअल डायरेक्शनल कंपोनेंट्स का सिंपल मैग्नीट्यूड मल्टीप्लिकेशन होता है। यानी कि हम आई के मैग्नीट्यूड को दूसरे वेक्टर के आई के कंपोनेंट के ही का ही मल्टीपल लेंगे हम। सिमिलरली हम जे कंपोनेंट्स का मल्टीप्लिकेशन ले लेंगे और के कंपोनेंट्स का मल्टीप्लिकेशन ले लेंगे। जो भी वैल्यू आती है हम उसे फाइनली ऐड कर देंगे। और यहाँ पे सॉल्यूशन आ रहा है कि वेक्टर ए और बी दोनों परपेंडिकुलर है। आगे बढ़ते हैं, एक और रिकॉल टेस्ट। यहाँ पर एक पार्टिकल है जो कि एक सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है जिसका रेडियस 0.5 मीटर है। आपको उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लगने वाले रेडियल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है। ये जानकारी आपको दी हुई है कि वो 1 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से मूव कर रहा है। बच्चों याद करें फॉर्मूला क्या बताया था हमने अभी, A is equal to V square by R. जी हाँ, हम इसी फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे।
फाइनली अब आपको कुछ कुछ चीज़ें याद हो गई होंगी, तो वो कंसेप्ट्स अपने दिमाग में रखिएगा, उनका हम समय समय पर उपयोग करते रहेंगे। तो centre of mass for a system of particles, दो नई चीज़ें हैं बच्चों यहाँ पे। सेंटर ऑफ मास पहली नई चीज़ और दूसरा सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स। कभी कभार हल्का फुल्का सुना होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं होगा इसके बारे में। आपके स्क्रीन पर तीन चित्र बने हुए हैं बच्चों। पहला चित्र एक बेसबॉल बैट का है, ये गेम अमेरिका में खेला जाता है, काफ़ी पॉपुलर है। दूसरा हनुमान जी का गदा है और तीसरा सिंपल एक प्लेन यूनिफॉर्म रॉड है। तो मेरा सवाल ये है बच्चों, अगर इन तीनों को ही मैं इनके लेंथ के मिड पॉइंट के अलोंग काटता हूँ, एकदम बीचों बीच से अगर मैं काटता हूँ, तो इन तीनों ही केसेस में से किस केस में मुझे जो दो टुकड़े मिलेंगे वो इक्वल मासेस के होंगे? मैं फिर से पूछता हूँ कि अगर मैं इस बेसबॉल बैट को एकदम बीचों बीच से दो टुकड़ों में विभाजित करता हूँ, तोड़ता हूँ, या इस गदा को मैं बीच से एकदम तोड़ दूँ बीचों बीच और इस रॉड को मैं बीचों बीच से तोड़ दूँ, तो जो दो टुकड़े मुझे मिलेंगे तीनों ही केसेस में, क्या उन दोनों टुकड़ों का मास बराबर होगा? जरा सोचिए। अच्छा, मुझे तो नहीं लगता कि बराबर होगा। अब ज़रा इस रॉड को देखिए, ये एक पतले से स्ट्रिंग से लटकी हुई है। वो जो स्ट्रिंग है वो मैंने बीचों बीच लटका रखी है। फिर मैंने क्या किया, उस स्ट्रिंग को साइड से लटका दिया। अब आप देखिए कि दोनों ही केसेस में जो रॉड है वो किस तरीके से हिंज होने का प्रयास कर रही है या लटकने का प्रयास कर रही है, अगर सिंपल भाषा में बात करें। मैं उस रॉड की जगह अगर एक प्लेट लगा दूं, एक रेक्टेंगुलर प्लेट लगा दूं, तो क्या होगा? वह बैलेंस हो रही है। अब वो बैलेंस हो रही है, वो इधर-उधर टिल्ट क्यों नहीं हो रही है, ज़रा इस बारे में सोचिए। पिछले केस में और इस केस में दोनों में ही कुछ समानताएं हैं जिनकी चर्चा हम करने वाले हैं। तो बच्चों अगर हम वापस इसकी बात करें, इन तीनों ही केसेस में बेसबॉल बैट, गदा और रॉड के केसेस में मुझे जो दो टुकड़े मिलेंगे वो इक्वल मासेस के नहीं होंगे। रॉड के केस में वो इक्वल मासेस के होंगे, जबकि गदा और बेसबॉल बैट के केस में वो इक्वल मासेस के नहीं होंगे। आप क्लियरली देख सकते हैं कि गदा जो है वो निचला ही निचला हिस्सा उसका जो है काफ़ी बड़ा है, काफ़ी मैसिव है, वहाँ पे मैटर ज़्यादा है। उसी तरीके से बेसबॉल बैट में भी नीचे मैटर ज़्यादा है।
सिस्टम, बच्चों सिस्टम ऑफ पार्टिकल क्या होता है? जो भी हम कोई रिजिड बॉडी लेते हैं, कोई बड़ी सी बॉडी लेते हैं, कोई ऑब्जेक्ट लेते हैं, हम ये समझ सकते हैं कि वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स के, छोटे-छोटे पॉइंट मासेस के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। हर एक ऑब्जेक्ट की जो बाउंड्री होती है, जो उसकी फिजिकल बाउंड्री होती है, हम उसे सिस्टम बाउंड्री कहते हैं कि इस सिस्टम बाउंड्री के अंदर जितने भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं, उन पार्टिकल मासेस का कॉम्बिनेशन मिलकर इस सिस्टम को तैयार करता है। जैसे कि आप अगर माइक्रो लेवल पे जाएँ बच्चों, तो हम सबको मालूम है कि everything is made up of atoms. तो एटम्स ही हैं जो बहुत छोटे-छोटे मासेस का काम करते हैं और उन्हीं के कॉम्बिनेशन से एक बड़ा सिस्टम तैयार होता है। तो इसकी डेफिनेशन जान लेते हैं, ये सेंटर ऑफ मास है क्या। For a system of particles, centre of mass is the point at which all the mass is supposed to be concentrated. अब बच्चों शब्दों पे ना जाके इसकी भावनाओं पे जाइए आप कि mass is suppose to be concentrated, यानी कि जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट को उठाएँ तो सेंटर ऑफ मास उसका वो पॉइंट होता है जहाँ पे आपको ऐसा महसूस होता है कि सारा का सारा मास कंसंट्रेटेड है, या ऐसे समझें कि मेजॉरिटी ऑफ मास उस बिंदु, उस पॉइंट के आसपास कंसंट्रेटेड है। मैथमेटिकली अगर मैं डिफाइन करूँ इसे, तो सेंटर ऑफ मास वो पॉइंट होता है किसी भी सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स के लिए जिसके अबाउट या जिसके अराउंड मास इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। इवनली मतलब समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो बच्चों याद करिए, मैंने गदा, बेसबॉल बैट और रॉड का उदाहरण आपको दिया था। तो अब आप ही बताइए कि बेसबॉल बैट का सेंटर ऑफ मास क्या उसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे होगा या उसके निचले हिस्से पे होगा जहाँ पे उसका मेजॉरिटी ऑफ मास कंसंट्रेटेड है। गदा के केस में हम देखते हैं कि जो मेजॉरिटी ऑफ मटेरियल है वो नीचे लगाया गया है, तो जो गधे का मास आ रहा है वो उसके मेजॉरिटी ऑफ पार्टिकल्स जो नीचे कंसंट्रेटेड हैं वहाँ से आ रहा है। तो सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन के हिसाब से गदा का सेंटर ऑफ मास निचले हिस्से में होना चाहिए, ना कि उसके लंबाई के बीचों बीच। जबकि अगर हम यूनिफॉर्म रॉड की बात करें तो पहली बात तो ये कि उसकी लंबाई, उसकी जो मोटाई है वो समान रूप से एक जैसी है, ऊपर से लेके नीचे तक, और वो यूनिफॉर्म है, यानी कि उसकी डेंसिटी ऊपर से लेकर नीचे तक एक बराबर है।
इसका मतलब ये कि रॉड का सेंटर ऑफ मास उसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे ही होगा। तो बच्चों ये सब थे कुछ प्रैक्टिकल, कुछ उदाहरण जो आपने आसपास आपने देखे होंगे। अब ज़रा मैथमेटिकल एनालिसिस पे आते हैं कि अगर हमें किसी सिस्टम के लिए ये कैलकुलेट करना हो तो हम कैसे करेंगे। सपोज करिए बच्चों कि एक सिस्टम है जो दो पार्टिकल, दो पॉइंट मासेस m1 और m2 से मिलकर बना है। अब अगर मैं m1 की पोजीशन लोकेट करता हूँ तो वो r1 position vector है, m2 की पोजीशन वेक्टर r2 है। तो मुझे अगर इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास मालूम करना है तो मुझे क्या एनालिसिस करना होगा, देखते हैं। ये एक फॉर्मूला है बच्चों, m1 r1 plus m2 r2 divided by m1 plus m2। इस फॉर्मूले के थ्रू, इसके माध्यम से आप इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास मालूम कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि सर ये फॉर्मूला तो आपने हमें बता दिया, लेकिन इसका प्रैक्टिकल मतलब क्या है? प्रैक्टिकल मतलब ये है बच्चों कि आप मानिए कि आप एक बैग लेते हैं जिसमें आप अपनी, आप कभी भी अगर स्कूल जाते हैं, आप अपनी बॉटल रखते हैं, अपना टिफ़िन रखते हैं, कुछ किताबें रखते हैं, अपना रुमाल रखते हैं। तो अगर आप उसको ऑब्ज़र्व करें ध्यान से तो आपका बैग जो है उसका शेप बदल जाता है और जब आप उसे उठाते हैं तो एक पर्टिकुलर हिस्से से वो हमें हल्का लगता है और एक पर्टिकुलर हिस्से से वो हमें भारी लगता है। उसका कारण यही है कि जो हैवी मटेरियल होता है, जो ज़्यादा मैसिव होता है, वो सेंटर ऑफ मास को अपनी तरफ खींच लेता है। इस वजह से हमने इस फॉर्मूले में वेटेड एवरेज का फॉर्मूला लिखा है। तो दो पार्टिकल के लिए आर सेंटर ऑफ मास यानी कि सेंटर ऑफ मास का पोजीशन वेक्टर कैसे डिफाइन होगा? क्योंकि ये पोजीशन वेक्टर है थ्री डायमेंशंस में, तो हमें इसके तीनों कंपोनेंट्स एक्स, वाई और जेड लिखने होंगे। तो जिस तर्ज पे हमने फॉर्मूला लिखा है बच्चों, उसी तर्ज में हम इसके एक्स, वाई और जेड कंपोनेंट्स भी लिख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। आप स्क्रीन पर देखें अगर, तो यहाँ पर जिस तरीके से पोजीशन वेक्टर को इनके कंपोनेंट्स के फॉर्म में लिखा गया है, उसी तरीके से यहाँ पर भी M one R one, R one को हमने सब्सटीट्यूट कर दिया उनके कंपोनेंट्स के फॉर्म में, और M two R two, R two को हमने उसके कंपोनेंट्स के फॉर्म में सब्सटीट्यूट कर दिया। आपको इंडिविजुअल कंपोनेंट्स निकालने हैं, वो भी आप इसी फॉर्मूले के माध्यम से निकाल सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एक्स कंपोनेंट निकाला है सेंटर ऑफ मास का, सिमिलरली वाई और जेड कंपोनेंट्स भी आप निकाल सकते हैं।
तो बच्चों पिछले वीडियो में जो आपने फॉर्मूला देखा सेंटर ऑफ मास का, आइए हम सेम फॉर्मूला तीन पार्टिकल के लिए बनाने की कोशिश करते हैं, एक सिस्टम जिसमें तीन पार्टिकल हैं। तो एक्स कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला हमने निकाला था, अगर आपको याद हो, M one X one plus M two X two divided by M one plus M two. अगर तीन पार्टिकल्स हों तो बच्चों वो फॉर्मूला हो जाएगा M one X one plus M two X two plus M three X three divided by total mass. अगर हम एक इन जनरल कोई भी बॉडी लेते हैं तो उसमें तो बच्चों ढेर सारे पार्टिकल होते हैं, let us से कि एन पार्टिकल्स हैं, तो उस सिस्टम के लिए अगर हमें अपना सेंटर ऑफ मास निकालना हो तो हमारे लिए ये फॉर्मूला है M one X one plus M two X two. इस तरह से जो भी आपके जितने भी पार्टिकल्स हैं, let us से एन पार्टिकल्स हैं, एन पार्टिकल नंबर, उनकी लोकेशन मल्टीप्लाइड बाय उनका मास डिवाइडेड बाय सिस्टम का टोटल मास। इस तरह से आपको आपके सेंटर ऑफ मास का एक्स कंपोनेंट मिलेगा। तो बच्चों सेम काम हम पूरा प्रोसीजर दोहराएंगे वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट के लिए भी। मैथमेटिकली हम ये समेशन वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। समेशन यही इंडिकेट कर रहा है एम आई एक्स आई, यानी इन जनरल किसी भी पार्टिकल की एक्स कोऑर्डिनेट मल्टीप्लाइड बाय उस पार्टिकल का mass divide by total mass. ये आई रिप्रेजेंट करता है एक जनरल पार्टिकल को, और ये समेशन सीरीज स्टार्ट होगी I is equal to one से एन तक, जहाँ पे एन होता है टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स। तो उसी तर्ज पर हम वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट भी सेंटर ऑफ मास का निकाल सकते हैं। चलिए अब हमने जो सीखा है उसको टेस्ट करने का समय आ गया है। दो पार्टिकल हैं, एक केजी और दो केजी के, जो कि x is equal to zero और x is equal to three पर लोकेटेड है। आपको उनकी सेंटर ऑफ मास का पोजीशन फाइंड आउट करना है। तो बच्चों फॉर्मूला मत भूलिएगा, फॉर्मूला जो मैंने सिखाया है आप उसी का प्रयोग करें, झट से आंसर आ जाएगा। मैं आपको कुछ समय देता हूँ। ओके बच्चों, तो जो मैंने सिखाया था आपको, आप ध्यान दें कि कितने नंबर ऑफ पार्टिकल हैं, उसी हिसाब से आप अपना फॉर्मूला बनाकर यूज़ कर सकते हैं। दो पार्टिकल हैं, उनके लिए फॉर्मूला आपकी स्क्रीन पर M one X one plus M two X two divided by M one plus M two.
बहुत ही आसानी से निकल गया ये। टू मीटर्स लोकेशन होगी आपके सेंटर ऑफ मास की। चूँकि हमें इंफॉर्मेशन दी गई है सिर्फ एक्स एक्सिस के अबाउट, तो हम ये मान सकते हैं कि इनका जो वाई कोऑर्डिनेट है वो कांस्टेंट है। तो हम यही मानेंगे कि जो बिंदु, जो रेखा है एक्स कोऑर्डिनेट में, उस रेखा में, उस लाइन में ये दो मीटर्स अवे होगा एक्स इक्वल टू ज़ीरो से। और बच्चों ध्यान दीजिए, जो मैंने बात आपको पिछले वीडियो में सिखाई थी कि किसी सिस्टम में जहाँ पे पार्टिकल्स ज़्यादा मैसिवली कलेक्टेड होंगे, या यूँ कहें कि जहाँ पे ज़्यादा मैसिव पार्टिकल्स होंगे, सेंटर ऑफ मास उसी तरफ शिफ्टेड होगा। तो यहाँ पे सेंटर ऑफ मास की जो लोकेशन है वो x equal to two metres है, यानी कि x equal to zero, x equal to three, यानी इनका मिड पॉइंट है वन पॉइंट फाइव, लेकिन सेंटर ऑफ मास जो है mid point five, one point five के बियॉन्ड जा रहा है टू के जी मास की तरफ, यानी हैवियर मास की तरफ जो है आपका सेंटर ऑफ मास शिफ्ट हो रहा है। सेम केस बेसबॉल बैट और गदा के साथ भी होता है। एक और कंसेप्ट टेस्ट आजमा के देखते हैं, जो हमने सीखा है कंसेप्ट क्या हम एक्चुअल में सीख पाए हैं या नहीं। एक सिस्टम है जिसमें तीन पार्टिकल्स हैं, तीनों ही पार्टिकल्स बराबर मास एम के हैं और वो तीन अलग-अलग लोकेशंस पे स्थापित हैं, जो कि जिनके कोऑर्डिनेट्स आपकी स्क्रीन पर हैं, लाइक वन वन, टू टू और थ्री थ्री। आपसे पूछा जा रहा है कि सिस्टम के सेंटर ऑफ मास का क्या लोकेशन होगा, उसके क्या कोऑर्डिनेट्स होंगे। बच्चों ये बहुत ही आसान एक फार्मूला बेस्ड सवाल है, जहाँ पर बस आपको फार्मूला यूज़ करना है। यहाँ पर तीन पार्टिकल्स हैं। मैं आपको समय देता हूँ, आप स्वयं ट्राई करें। चलिए बच्चों, अब चूँकि इन तीनों ही लोकेशंस को हम ध्यान से देखें तो ये एक लाइन में लाई करते हैं। यहाँ पर एक्स और वाई कोऑर्डिनेट दोनों के ही सेम है, तो ध्यान देने वाली बात है ये उसी रेखा में हो सकते हैं जो एक्स और वाई के बीचों बीच पास करती है, यानी कि y is equal to x, ये उसी लाइन के अलोंग तीनों ही पॉइंट लाई करते हैं।
तो आप चाहें तो फॉर्मूला लगा लें, जो कि एकदम प्राइमरी स्टेप है कि आपको फॉर्मूला आता है, फॉर्मूला अप्लाई करें, या आप वैसे भी सोच सकते हैं कि तीन मास हैं, तीन पार्टिकल्स हैं जिनका मास इक्वल है, तीनों ही एक दूसरे से इक्विडिस्टेंट हैं बच्चों। इक्विडिस्टेंट मतलब तीनों पार्टिकल्स के बीच की जो दूरी है वो बराबर है। देखिए पहला पार्टिकल, दूसरा पार्टिकल, ये जो दूरी है उतनी ही दूरी दूसरे और तीसरे के बीच में भी है। तो मुझे तो लगता है कि इसका centre of mass second mass की लोकेशन पे आना चाहिए। आपका क्या विचार है बच्चों? मुझे लगता है आपको सॉल्व करना चाहिए, तब आपका विचार सामने आएगा। तो सॉल्व करने पे जी हाँ, यही लोकेशन निकल कर आती है। तो चीज़ों को बच्चों यहाँ पर ना सिर्फ मैथमेटिकली आपको सोचना है, बल्कि आपको फिजिक्स के टर्म्स में भी सोचना है कि आप अपने वातावरण में आसपास में जो चीज़ें देखते हैं वो कैसे काम कर रही हैं। कॉमन सेंस कभी भी आपको फिजिक्स में नहीं छोड़ना। एक और प्रॉब्लम सॉल्विंग ये वीडियो है बच्चों, जहाँ पे हम आपकी स्क्रीन पर एक प्रॉब्लम डिस्प्ले कर रहे हैं। आप इन प्रॉब्लम्स को अटेम्प्ट करें, आपको कुछ दो मिनट का समय दिया जाता है। तो प्रॉब्लम ये है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है ए बी सी, जिसकी एज की लेंथ है वन मीटर। अब इनके तीनों ही वर्टाइसेस में अगर हम बात करें तो वन के जी, टू के जी और थ्री के जी के तीन मासेस रखे हुए हैं। आपको मालूम करना है कि सेंटर ऑफ मास की वर्टेक्स ए से कितनी दूरी होगी। सबसे पहला काम, आप डायग्राम बनाएँ एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, जहाँ पे आप इनकी लोकेशंस को एज्यूम कर सकते हैं कि एक वर्टेक्स जो है, चूँकि ए से हमको दूरी पूछी गई है तो ये बहुत आसान एजम्पशन है, ये हमारे पास छूट है कि हम ए पॉइंट को ओरिजिन पे ले लें। उसी तरीके से आपको बी पॉइंट लेना है। अब ए और बी की दूरी वन मीटर है तो उसे भी आप एक्स एक्सिस में ले सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि आपको सी पॉइंट इस तरीके से लेना होगा जिससे सी और ए एंड सी और बी के बीच की जो दूरी है वो वन मीटर आनी चाहिए। तो इस तरीके से हमने कोऑर्डिनेट्स ले लिए हैं। अब आपको मास तो पता ही है कि एम वन, एम टू और एम थ्री की वैल्यूज़ वन के जी, टू के जी और थ्री के जी रिस्पेक्टिवली हैं। तो बस समय आ गया है फॉर्मूला लगाने का।
सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं और उसी तरीके से आप इसका वाई कोऑर्डिनेट भी निकाल सकते हैं। तो सॉल्व करने पे ये आपके centre of centre of mass के कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू आती है one by three comma root three by six. आप चाहें तो रूट थ्री बाई सिक्स को और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, मतलब इसमें आपकी इच्छा है, इस फॉर्म में भी चलेगा ये। तो चूँकि हमें डिस्टेंस निकालनी है वर्टेक्स ए से, तो बच्चों हमें पता था कि हमें लास्ट में डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना होगा एक्स और वाई कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करने के बाद, इसलिए हमने स्मार्टनेस दिखाते हुए ए वर्टेक्स को ओरिजिन पे ही ले लिया ताकि हमारी बात की कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो बच्चों इसी तरह की छोटी-छोटी सूझबूझ आपको हमेशा प्रॉब्लम सॉल्विंग में इस्तेमाल करनी होगी और बच्चों ये प्रैक्टिस से आएगा। आप जितने ज़्यादा सवाल लगाएंगे उतनी ही ज़्यादा आपको इस तरह की सूझबूझ, ये स्मार्टनेस डेवलप होगी। तो हमारा आंसर आता है रूट सेवन बाय सिक्स।